जय माता की। स्वागत है आपका Cooking with Mamta vishnoi के चैनल में। तो आज हम बनाएंगे बिना प्याज के करेले। तो उसके लिए मैंने ये आधा किलो करेले ले लिए, धो करके अच्छे से साफ़ कर लिए और इसके थोड़े मोटे मोटे पीस काट लेंगे हम। और इसके जो कड़वापन है ये भी नहीं निकालेंगे, ऐसे ही हम इसको तल लेंगे। ये देखिए मैंने काट लिए करेले। चलिए अब गैस जला लेते हैं, इस पर कढ़ाई रख लेंगे और एक कटोरी तेल डालेंगे हम इसमें। बिना प्याज के ही बहुत अच्छे बनते हैं। ये एक चम्मच मैंने जीरा डाल दिया और थोड़ा सा हींग डालेंगे और ये धनिया पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच सौंफ, कुटी हुई सौंफ है ये और कुटा हुआ धनिया है, और आधी चम्मच हल्दी डाल दी मैंने। अब इसको चला लेंगे मसाले को। तो चलिए हम करेले डाल देते हैं। मैंने इसका कड़वापन है जो बिल्कुल नहीं निकाला, ये ऐसे ही निकल जाएगा। थोड़ा तल लेंगे इसको। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। ये मैंने मिर्च डाल दी और अमचूर पाउडर डाला है एक चम्मच और स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। अब इसको चला लेंगे, अच्छे से मिलाएंगे। तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं कम मसालों में आपको अच्छी अच्छी रेसिपी बनाकर दिखाती रहूँगी। तो बहुत अच्छे करेले बनेंगे ये बिना प्याज के। और जो इसमें ये कड़वापन मैंने बिल्कुल नहीं निकाला, ये बहुत अच्छा होता है, इसको निकालना नहीं। बीच बीच में हम चलाते रहेंगे करेले को। तो देखिए कितना सुंदर कलर आया है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है मेरी किचन में। तो हम इसको चलाते रहेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और एक घंटी आएगी उसको दबाना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं नई नई रेसिपी लेकर आपके लिए आती रहूँगी। ये देखिए कितना बढ़िया ये करेले बन रहे हैं हमारे। तो हम इसको पंद्रह मिनट के लिए ढककर रखेंगे, फिर उसके बाद ये देखिए मैंने दबा कर देखे तो ये हो गए हमारे करेले। इसको खुला छोड़ेंगे हम दस मिनट के लिए ऐसी। तो देखिए ये मेरे करेले बनकर तैयार हो चुके हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। घंटी आएगी उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ।